Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों, आज है 18 दिसंबर और आज के इस वीडियो में हम 18 दिसंबर से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के करंट अफेयर का ऑडियो भी मिल सकेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के बेड़े में किस नई स्वदेशी नौका को शामिल किया गया है? तो आईसीजी के बेड़े में अभी हाल ही में इंटरसेप्टर सी फोर फाइव फोर को शामिल किया गया है, जो कि एल एन टी यानी कि लॉजन एंड टर्बो द्वारा निर्मित की गई है। इसे ही शामिल किया गया है, जिसका वजन है 110 टन और इसकी रफ्तार है 25 नॉटिकल मील। नॉटिकल मील आप सभी जानते हैं, समुद्री लंबाई को मापने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, समुद्री दूरी को। तो 25 नॉटिकल मील या आप कह सकते हैं लगभग 80 किलोमीटर प्रति घंटे ये है इसकी रफ्तार और वज़न है 110 टन। अब देखिए, इसे शामिल किया गया है आईसीजी में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 1978 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। इसके जो डायरेक्टर है इनका नाम क्या है? तो ये है के नटराजन। और आईसीजी का मोटो क्या है? तो ये है वी प्रोटेक्ट और संस्कृत में है वयम रक्षामः। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में आईसीजी की पहली महिला डीजीपी भी बनाई गई हैं। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है नुपुर कुलश्रेष्ठ। इसके अलावा कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में आईसीजी के द्वारा ऑपरेशन ऑलिव की शुरुआत की गई है। ऑलिव रिडले जो कि कछुओं की एक प्रजाति है, तो ऑलिव रिडले कछुओं की प्रजाति जो है इनकी सुरक्षा के लिए आईसीजी के द्वारा ऑपरेशन ऑलिव की शुरुआत की गई है। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए 2019 में पिछले ही साल आईएनएस खंदेरी को इंडियन नेवी में शामिल किया गया है। यदि हम बात करें आईएनएस ऐरावत की, तो अभी हाल ही में जिबूती के लोगों को खाद्य सामग्री पहुंचाने के लिए इंडियन नेवी के द्वारा आईएनएस ऐरावत को जिबूती भेजा गया है। यदि हम बात करें आईएनएस सिंधुवीर की, तो देखिए अपना जो देश भारत है ये म्यांमार को आईएनएस सिंधुवीर ये सौंपेगा और जब भारत म्यांमार को इस आईएनएस को सौंपेगा तब म्यांमार नेवी का ये पहला पनडुब्बी होगा जिसका नाम है आईएनएस सिंधुवीर। नवंबर मंथ की जो करंट अफेयर की पीडीएफ है, जिसमें कि नवंबर मंथ के सभी current affair topic wise cover कराए गए हैं, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जस्टिस हिमा कोहली को किस राज्य के हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त किया है? तो हाल ही में ये नियुक्त की गई हैं तेलंगाना की पहली महिला चीफ जस्टिस।
और ये किनका स्थान लेंगी? ये स्थान लेंगी राघवेंद्र सिंह चौहान का, क्योंकि अभी तक तेलंगाना उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश थे राघवेंद्र सिंह चौहान, इनकी नियुक्ति अब उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कर दी गई है। अच्छा, इस क्वेश्चन में जो टर्म लिखा हुआ है कॉलेजियम प्रणाली, इससे आप क्या समझते हैं? तो इसे आप सिंपली एक लैंग्वेज में याद रख सकते हैं कि जिस व्यवस्था के तहत सुप्रीम कोर्ट में नियुक्तियां की जाती है उसे कॉलेजियम प्रणाली या कॉलेजियम सिस्टम कहा जाता है। तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं और सुप्रीम कोर्ट के चार अन्य वरिष्ठ जज, मतलब कि फोर प्लस वन, तो इनका ये एक फोरम होता है जो कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजों की नियुक्तियां और उनका तबादला यानी कि ट्रांसफ़र करने की सिफारिश करते हैं। इसके अलावा हाई कोर्ट में कौन से जज पदोन्नत होकर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, इसका फैसला भी कॉलेजियम प्रणाली के माध्यम से किया जाता है। तो यही है कि कॉलेजियम ने, मतलब सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जस्टिस हिमा कोहली को तेलंगाना उच्च न्यायालय की चीफ जस्टिस नियुक्त किया है। तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं तेलंगाना की लोकेशन, इसकी राजधानी क्या है, तो ये है हैदराबाद। हैदराबाद ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये बसा हुआ है मूसी नदी के किनारे। और देखिए जो हैदराबाद है ये भारत का पहला ब्लॉक चैन जिला भी है। मुख्यमंत्री कौन है? तो ये हैं के चंद्रशेखर राव। राज्यपाल है तमिलिसाई सौंदरराजन। और जो तेलंगाना गवर्नमेंट है इसने वर्ष 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर के रूप में मनाने की भी घोषणा की थी। और अभी मई या जून की ही बात है, तेलंगाना का एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है तेलिया रुमाल, जिसे जीआई टैग दिया गया। हाल ही में जारी किए गए मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 में पहले स्थान पर कौन सा देश रहा? तो हाल ही में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी किया गया जिसमें पहले स्थान पर रहा है नॉर्वे। तो एक सौ नवासी कंट्रीज़ के बीच नॉर्वे टॉप पर रहा है और जो अपना देश भारत है इसकी रैंकिंग है 131। पिछले साल मतलब कि 2019 में इंडिया की रैंकिंग थी एक सौ उनतीस, मतलब कि भारत अब दो पायदान नीचे आ गया है और अब भारत की रैंकिंग है एक सौ इकतीसवीं। पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे स्थान पर आयरलैंड और तीसरे स्थान पर है स्विट्ज़रलैंड। अच्छा, ये जो इंडेक्स है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये किसके द्वारा रिलीज़ किया जाता है? तो ये रिलीज़ किया जाता है यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा। और किस आधार पर ये रैंकिंग दी जाती है? तो देखिए इसके लिए कुल तीन मापदंड है, यानी कि तीन पैरामीटर के हिसाब से इन देशों को ये रैंकिंग दी जाती है। ये तीन पैरामीटर हैं कौन-कौन से? जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय, यानी कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एजुकेशन और प्रति व्यक्ति आय यानी कि इनकम कितनी है, इस आधार पर ये तय किया जाता है कि कौन सा देश किस स्थान पर है।
तो टॉप पर है नॉर्वे। सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं, वर्ल्ड मैप में आप देख सकते हैं नॉर्वे जो है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है। इसे आप थोड़ा जूम करके भी देख सकते हैं। तो नॉर्वे की कैपिटल है ओस्लो, करेंसी तो ये है नॉर्वेजियन कुना। अच्छा, यूरोप महाद्वीप में ही ये जो आप नॉर्वे देख रहे हैं, आप ये वाली लोकेशन देखेंगे तो कुल तीन कंट्रीज़ इस लोकेशन से आप याद रख सकते हैं। एक तो आप नॉर्वे ही देख रहे हैं, नॉर्वे के जस्ट बगल में ये जो आप देख रहे हैं ये है स्वीडन और ये है फिनलैंड। नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। और आने वाले क्वेश्चन में हम क्रोएशिया को भी डिस्कस करेंगे, तो क्रोएशिया की भी लोकेशन आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पास है। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो कुछ समय पहले ही जो करप्शन इंडेक्स यानी कि भ्रष्टाचार सूचकांक रिलीज़ किया गया, इसमें टॉप पर रहा था डेनमार्क, इंडिया की रैंकिंग थी 80। हाल ही में ग्लोबल हंगर इंडेक्स ये रिलीज़ किया गया जिसे टॉप किया बेलारूस ने, इंडिया की रैंकिंग है 94। ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन पर भारत और किस देश के बीच हाल ही में द्विपक्षीय बैठक का आयोजन किया गया? तो ड्रग कंट्रोल पर अभी हाल ही में भारत और म्यांमार के बीच द्विपक्षीय बैठक का आयोजन किया गया। तो भारत की तरफ से जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है और म्यांमार का जो central committee on drug abuse control है, इन दोनों के ही बीच अभी हाल ही में समझौता हुआ है। किस लिए हुआ है? ड्रग तस्करी को रोकने के लिए और समाज में जो इसकी लत बढ़ रही है उसे कंट्रोल करने के लिए जो प्रयास किए जाने हैं उस पर विचार करने को लेकर के इस बैठक का आयोजन किया गया है भारत और म्यांमार के बीच। आप मैप में देख सकते हैं म्यांमार की लोकेशन, इसकी कैपिटल क्या है? नायपीडो, करेंसी है क्यात, म्यांमार के प्रेसिडेंट है विन मिंथ। भारत और म्यांमार के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है इम्बेक्स। इसे आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, I for India, M for Myanmar. तो इम्बेक्स एक्सरसाइज है जो कि भारत और म्यांमार के बीच होती है। और कल मैंने आप लोगों को बताया था गोल्डन ट्रायंगल, तो गोल्डन ट्रायंगल के अंतर्गत कुल तीन कंट्रीज आती है, म्यांमार, लाओस और ये थाईलैंड। तो इसे भी आप याद रखेंगे। हाल ही में विश्व की सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा पार्क का शिलान्यास कहाँ किया गया? तो इसका शिलान्यास अभी हाल ही में किया गया है गुजरात में। तो इसे आप समझिएगा, अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा गुजरात में तीन बड़ी परियोजनाओं का शिलान्यास किया गया है। पहली है समुद्री जल शोधन संयंत्र परियोजना, जिसमें कि समुद्र के खारे पानी को पेयजल यानी कि पीने योग्य पानी में कन्वर्ट किया जाएगा और इसके अंतर्गत प्रतिदिन 10 करोड़ लीटर पानी को कन्वर्ट किया जाएगा। दूसरा है दूध प्रसंस्करण डेयरी संयंत्र और तीसरा है सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा पार्क। ये तीसरी योजना सबसे इम्पोर्टेंट है और इसका उद्घाटन गुजरात के कच्छ में किया गया है। और ये जो ऊर्जा पार्क है इसकी क्षमता कितनी होगी? तीस हज़ार मेगावाट की क्षमता वाला ये ऊर्जा पार्क है। तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं गुजरात की लोकेशन, इसकी राजधानी है गांधीनगर, जो कि अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। अमित शाह जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे गृह मंत्री हैं। मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी।
राज्यपाल हैं Acharya Devvrat. Important national park की यदि बात की जाए तो Gir, Vansda, black buck, marine national park ये सभी स्थित हैं गुजरात में ही। अब देखिए इस क्वेश्चन में बात की जा रही है विश्व के सबसे बड़े की, तो आप अदर ऑप्शन को रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि अभी हाल ही में जो ओला है, ओला विश्व की सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना ये तमिलनाडु में स्थापित करने की योजना बना रहा है। यदि हम बात करें केरल की, तो केरल के कुट्टूर में विश्व का सबसे बड़ा एलिफेंट रिहेबिलिटेशन सेंटर ये बनाया जा रहा है। यदि हम बात करें तेलंगाना की, तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में विश्व का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर स्थापित किया गया है। हाल ही में लोसार फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है लद्दाख में। अब इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, क्योंकि जब मैंने इस फेस्टिवल का नाम देखा तो मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी, क्योंकि एक फेस्टिवल है लोसर फेस्टिवल, एक है लोसार फेस्टिवल। तो जब ये क्वेश्चन मैं देख रही थी तब मेरे दिमाग में ऐसा आ रहा था कि ऐसा कोई फेस्टिवल है जो कि और किसी राज्य के द्वारा मनाया जाता है। तो देखिए यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है लोसर, ये एक्चुअल में है लोसर फेस्टिवल, और जो लोसार फेस्टिवल है ये कुछ समय पहले ही मनाया गया हिमाचल प्रदेश में। मतलब कि लोसार फेस्टिवल ये फरवरी में मनाया जाता है हिमाचल प्रदेश में, और ये जो लोसर फेस्टिवल है ये लद्दाख में अभी हाल ही में मनाया गया है, जो कि नए साल की शुरुआत का प्रतीक माना जाता है और ये तिब्बती बौद्ध धर्म में आयोजित सबसे इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है। यदि हम बात करें लद्दाख की, तो यहाँ के उपराज्यपाल कौन है? ये है आर के माथुर, यानी कि राधा कृष्ण माथुर। यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें जो कि फेस्टिवल से ही रिलेटेड है, तो हाल ही में बिहार के भागलपुर में पहला प्रवासी महोत्सव आयोजित किया गया। यदि हम बात करें नागालैंड की, तो हाल ही में नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल पहली बार वर्चुअली मनाया गया है। हॉर्नबिल फेस्टिवल जिसे कि त्योहारों का त्यौहार यानी कि फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल भी कहा जाता है, जबकि मिजोरम में अभी हाल ही में चाप चारकुट फेस्टिवल का आयोजन किया गया। देखिए बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसका ये जो वीडियो है ये कल ही अपलोड हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जा कर के देख सकते हैं। हाल ही में वाई एस आर मुफ्त फसल बीमा योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। और ये योजना है क्या? तो इस योजना के तहत राज्य के लगभग 9.48 लाख किसानों के खाते में फसल बीमा के रूप में एक हज़ार दो सौ बावन करोड़ रुपए जमा किए गए हैं। यही है वाई एस आर मुफ्त फसल बीमा योजना, जिसकी शुरुआत की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। आप मैप में देख सकते हैं आंध्र प्रदेश की लोकेशन, यहाँ के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं जगन मोहन रेड्डी, राज्यपाल हैं Vishwabhushan Harichandan. Important national park की यदि बात की जाए तो श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क और पापीकोंडा नेशनल पार्क दोनों ही स्थित है आंध्र प्रदेश में ही। आंध्र प्रदेश से ही रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम है, जैसे कि वाई एस आर अम्मा वोडी योजना, वाई एस आर आरोग्यश्री योजना, जगन्नाथ थोड़ू योजना, विद्या दीवेना योजना।
यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में दक्षिण भारत की पहली किसान रेल ये चलाई गई है आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से दिल्ली तक, जबकि पूरे भारत की पहली किसान रेल तो ये चलाई गई है नासिक के देवलाली से लेकर के बिहार के दानापुर तक। तो दोनों ही आप याद रखेंगे। Online Study Point के लास्ट टेन मंथ के करंट अफेयर की पीडीएफ, जिसमें कि जनवरी से अक्टूबर तक के सभी current affair topic wise cover कराए गए हैं with detailing with extra fact, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। हाल ही में स्वाधीनता सड़क भारत और किस देश के बीच शुरू किया गया? तो देखिए, ये जो स्वाधीनता सड़क है ये भारत और बांग्लादेश के बीच शुरू किया जाएगा। और कब किया जाएगा? 26 मार्च 2021 को। अच्छा, ये 26 मार्च को ही क्यों शुरू किया जाएगा? क्योंकि 26 मार्च 2021 को जो बांग्लादेश है ये अपना 50वां स्थापना दिवस मनाएगी, क्योंकि 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान बांग्लादेश का उदय हुआ था, जो कि अपना 50वां स्वतंत्रता दिवस ये मनाने जा रही है 26 मार्च 2021 को, और इसके लिए भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया गया है। अब ये है क्या स्वाधीनता सड़क? तो देखिए, ये सड़क भारत में ऐसे ही कार्यात्मक बनी हुई है, जबकि ये सड़क बांग्लादेश के मुजीबनगर और मेहरपुर जिले को जोड़ेगी। तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं बांग्लादेश की लोकेशन, इसकी राजधानी है ढाका, करेंसी है टका, प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। भारत और बांग्लादेश के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है संप्रति। बांग्लादेश के पास ही कुछ यहाँ पास भाषण चार द्वीप स्थित है, जहाँ बांग्लादेश गवर्नमेंट के द्वारा रोहिंग्या शरणार्थियों को शिफ्ट किया जा रहा है। आप और क्या रिलेट कर सकते हैं? तो देखिए, कुछ समय पहले ही दुष्कर्म के मामले में मृत्युदंड देने का फैसला ये किया गया था बांग्लादेश गवर्नमेंट के ही द्वारा। यूरोपीय कराटा चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो यूरोपीय कराटा चैंपियनशिप जो कि 2021 में होनी है, इसे होस्ट करेगा क्रोएशिया। तो सबसे पहले आप यूरोप मैप में देख सकते हैं क्रोएशिया की लोकेशन। अभी मैंने आप लोगों को नॉर्वे की लोकेशन कुछ यहाँ बताई थी और ये है क्रोएशिया। तो क्रोएशिया की यदि हम बात करें तो इसकी कैपिटल है जाग्रेब, करेंसी तो ये है क्रोएशियाई कूना। हाल ही में यहाँ के नए प्रेसिडेंट भी बनाए गए हैं, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है जोरान मिलनोविक। और देखिए, भारत के जो प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी, ये पिछले ही साल जब क्रोएशिया की यात्रा पर गए थे तब इन्हें क्रोएशिया के highest civilian honour grand order of Tomislav से भी नवाजा गया था। अब इस क्वेश्चन में मेजबान देश की बात की जा रही है तो अगले साल जो एशिया कप होने हैं, एशिया कप 2021, इसे होस्ट करेगा श्रीलंका। जो अपना देश भारत है ये आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप जो कि 2023 में होना है इसे होस्ट करेगा, जबकि आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप जो कि होना है 2021 में इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड।
किस भारतीय को एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन यानी कि एबीयू के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में जो शशि शेखर वेमपत्ति है, इन्हें एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अब यदि हम बात करें एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। हेडक्वार्टर तो ये स्थित है कुआलालंपुर मलेशिया में, और इसके जो अध्यक्ष हैं ये है अब्राहम एरेन और उपाध्यक्ष बन गए हैं भारत के शशि शेखर वेमपत्ति। अब देखिए, यदि आप अदर ऑप्शन को रिलेट करेंगे जो कि भारतीय नामों से ही रिलेटेड है जिनकी नियुक्ति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हुई है, तो हाल ही में भारत के जो अनिल सोनी हैं इन्हें डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। यदि हम बात करें अशोक लवासा की, तो हाल ही में ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष बने हैं। यदि हम बात करें संदीप कटारिया की, तो हाल ही में ये बाटा के ग्लोबल सीईओ अपॉइंट किए गए हैं। बाटा जो कि एक फुटवेयर ब्रांड है और बाटा के ग्लोबल सीईओ के रूप में अपॉइंट होने वाले ये पहले भारतीय बन गए हैं। कल मैंने आप लोगों से पूछा था ओला किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित करेगा? राइट आंसर था तमिलनाडु। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.